हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग बढ़िया हैं, भले चंगे हैं। मैं भी बढ़िया हूँ एंड आप लोगों से एक अपडेट शेयर करनी थी। मैंने इंस्टाग्राम पे एक नया पेज क्रिएट किया है, Kiran Shahppuri एकेडमी, और ये पेज स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो टैरो सीखने में इंटरेस्टेड हैं, टैरो में अपना करियर बनाने में इंटरेस्टेड हैं। तो ज़रूर इस पेज को फॉलो करें क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें related and connected to learning tarot I will be sharing, exclusive tips, insights, upcoming workshop. इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए September 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि September मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आप क्या महसूस करेंगे, आप दोनों के बीच में September मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप September मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं September 2024 की Love Tarot Reading. तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि September 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली September मंथ में क्या हो रहा है। और आपकी एनर्जी से हम शुरू करेंगे, लेकिन उससे भी पहले आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगी कि कुछ टाइम से या September मंथ में आप दोनों के बीच में कुछ इश्यूज मसले रहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए, इस चीज़ को सुन के ना आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। बहुत सारे नीचे कमेंट्स होते हैं, मैम रीडिंग बड़ी नेगेटिव है। देखिए, रीडिंग नेगेटिव नहीं होती है, एक सिचुएशन लाइफ में आती है, वो जब हमारे हिसाब से नहीं होती है तो हमें नेगेटिव लगती है, हमारे हिसाब से होती है तो पॉजिटिव लगती है। अब उसको हम किस तरीके से डील करते हैं, किस माइंडसेट से डील करते हैं, उसी के ऊपर डिपेंड करता है कि कितनी ईजिली हम उस सिचुएशन से अपने आप को बाहर निकालें और you know कैसे हम उस सिचुएशन को जो हमारे हिसाब से नहीं है उसको भी अपने हिसाब से कर लें। तो इस रीडिंग से आपने गाइडेंस लेनी है, कैसे आप सिचुएशन को अपने मुताबिक बना सकते हैं, कैसे आप पॉजिटिवली डील कर सकते हैं, उस तरीके से आपने इस रीडिंग को देखना है। और जैसे कि मैंने अभी बताया कि छोटे-मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं, ये इशू मसले सब लियोज और उनके Partner के लिए डिफरेंट रीजंस के लिए रह सकते हैं, लेकिन कार्ड्स के हिसाब से अगर मैं देखूं तो थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस रहती हुई दिख रही है। अब यहाँ पे थर्ड पार्टी का मतलब रोमांटिक ट्रायंगल नहीं है सबके लिए, ये जनरल रीडिंग है, बहुत सारे लोग देख रहे हैं, पॉसिबल नहीं है ना कि सबके लिए ही रोमांटिक ट्रायंगल की वजह से ही थर्ड पार्टी होगा। कुछ के लिए आपका कोई लव्ड वन क्लोज वन या आपके Partner का कोई लव्ड वन क्लोज वन है जिसकी वजह से आपके Relationship में इश्यूज हो रहे हैं, आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम हो रही है, उसको भी हम थर्ड पार्टी कहेंगे। आपके काम की वजह से, प्रोफेशन की वजह से या Partner के प्रोफेशन और काम की वजह से आप दोनों का Relationship इफेक्ट हो रहा है, उसको भी हम थर्ड पार्टी एनर्जीज कहेंगे। और रोमांटिक ट्रायंगल तो देखिए है ही थर्ड पार्टी, तो कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि रोमांटिक ट्रायंगल है, कुछ के लिए कोई भी और तरीके से थर्ड पार्टी हो सकती है। देखिए आपके लिए थ्री ऑफ पेंटिकल्स और लिटरली थर्ड पार्टी का कार्ड है, आपके Partner के लिए four of cups, opposites attract, three of swords, ये सारे ही कार्ड्स थर्ड पार्टी की तरफ इंडिकेट करते हैं। तो अभी हम डिटेल में देखेंगे कि क्या हो रहा है और किसकी तरफ से ज़्यादा उम्मीद है। ठीक है, तो सबसे पहले हम आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि या तो आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट वर्क पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, अब रीज़न सबके लिए डिफर करेगा क्योंकि थ्री ऑफ पेंटिकल्स के नीचे ट्रैवल का कार्ड है, तो कुछ लियोस के लिए लिटरली हो सकता है कि आप अपने वर्क के लिए ट्रैवल कर रहे हैं सितंबर स्टार्टिंग में या फिर सितंबर मंथ में या कुछ टाइम पहले से भी ये रह सकता है। और कुछ के लिए हो सकता है कि एक डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आ रहा है क्योंकि आप ट्रैवल कर रहे हैं, या फिर ये लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है। और यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल्स का भी कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप you know professional advice ले रहे हैं, काउंसलिंग ले रहे हैं क्योंकि Relationship में इश्यूज हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके कोई लव्ड वन है, क्लोज वन है, उनसे आप डिस्कस कर रहे हैं। और देखिए जो भी आप लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं तो कहीं फन मज़ा मस्ती के लिए नहीं कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। आप कोई कॉन्क्रीट इशू, कॉन्क्रीट मसला, यानी कि बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक कोई चीज़ है, कोई इशू है, उसको डिस्कस करने के लिए लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं या फिर एडवाइस ले रहे हैं या फिर बात कर रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी आप अपने वर्क प्रोफेशनल फ्रंट पे फोकस कर रहे हैं। और ये देखिए ट्रैवल का कार्ड लिटरली ये भी कहता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं, या फिर अदरवाइज देखें तो आपकी तरफ से दूरी आ रही है, या फिर आपको लग रहा है कि एक डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आ रहा है। और कहीं मिड सितंबर के लिए eight of swords and denial के कार्ड्स कहते हैं कि आप काफ़ी बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं, आपको एक अकेलापन लग सकता है, एक कन्फ्यूजन रह रही है। कुछ लियोस के लिए लिटरली हो सकता है हेल्पलेस, होपलेस वाली एनर्जीज हैं, जहाँ पे आपको समझ में नहीं आ रहा कि इस सिचुएशन में आप कैसे चीज़ों को डील करें। बहुत ज़्यादा एक you know फिर से मैं कहूँगी बंधा हुआ और बहुत ज़्यादा एक हेल्पलेस वाली फीलिंग्स इक्का दुक्का लियोज महसूस कर सकते हैं। और देखिए इसके लिए अगेन सब लियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन एट ऑफ सोर्ड्स के नीचे डिनायल का कार्ड कहता है शायद आप चीज़ों को ना एक्सेप्ट नहीं करना चाह रहे हैं। अब देखिए फिर से यहाँ पे सब लियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन मेरी एक बेस्ट फ्रेंड अभी भी हैं इनफैक्ट, तो उनका, उनके Partner का उनकी बेस्ट फ्रेंड के साथ अफेयर था और वो कितने टाइम तक इस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं करती थी। सबको पता था फ्रेंड सर्कल में, लेकिन वो नहीं एक्सेप्ट करती थी। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ कि जब हम एक्सेप्ट नहीं करते हैं, डिनायल में रहते हैं, तो भी हम बहुत परेशान रहते हैं। क्योंकि देखिए अगर मैं इस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं करती हूँ कि मुझे सौ बुखार है तो मैं उसकी दवाई नहीं लूँगी, मेडिसिन नहीं लूँगी, मैं बोलूँगी मैं तो ठीक हूँ, मैं तो ठीक हूँ, और फिर मेरी बीमारी बढ़ेगी या फिर मेरा बुखार बढ़ेगा। लेकिन द मोमेंट आई एक्सेप्ट कि यार मुझे बुखार है and I need to do something इसको ठीक करने के लिए, मैं मेडिसिन लूँ या मैं आराम करूँ, तो वो मेरा बुखार ठीक हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको रोमांटिक ट्रायंगल का एग्जाम्पल दिया, बट कोई भी चीज़ हो सकती है जो आपको बॉदर कर रही है, परेशान कर रही है, लेकिन यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी डिनाइल का कार्ड कहता है आप एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हैं। और जब हम एक्सेप्ट नहीं करते, हम सरफेस लेवल पे चीज़ों को शायद ठीक कर रहे होते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर या फिर बैक एंड पे वो चीज़ें बढ़ रही होती हैं। तो प्लीज़ अगर ऐसा आप पाएँ तो एक एक्सेप्टेंस लेकर आएँ, डिनाइल वाली एनर्जीज में ना रहें। और देखिए एंड सितंबर के लिए यहाँ पे थर्ड पार्टी एंड जजमेंट के कार्ड्स कहते हैं कि शायद आपके सबकॉन्शियस माइंड को या डीपर लेवल के लिए आपको इस चीज़ का एहसास है कि तीसरे इंसान, ये अगेन मैं कहूँगी कोई भी हो सकता है, आपकी तरफ से, उनकी तरफ से, या फिर थर्ड पार्टी एनर्जीज हो सकती हैं, इनकी वजह से इश्यूज़ हैं, लेकिन फिर भी आप जो भी इश्यूज़ हैं उनको ख़त्म करके एक नए तरीके से अपने Partner के साथ फ्रेश बिगनिंग करने पे फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप थोड़े से क्रिटिकल हो रहे हैं, जजमेंटल हो रहे हैं और थोड़ा you know verbal हो रहे हैं, यानी कि जो भी आपको लग रहा है आप उसको थोड़ा लाउड बोल रहे हैं, थोड़ा ज़ोर से बोल रहे हैं या ज़्यादा बोल रहे हैं या ज़्यादा लोगों को हो सकता है बोल रहे हैं। फिर से कहूँगी जनरल एनर्जीज हैं, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। और ये भी हो सकता है by the end of September आप इस चीज़ के लिए एक एक्सेप्टेंस ला पा रहे हैं, एक्सेप्ट कर रहे हैं और आप उसको कम्युनिकेट कर रहे हैं और बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं, या फिर जो भी इश्यूज़ हैं, मसले हैं, आप उन सबको एंड करके अपने Partner के साथ एक फ्रेश नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner भी कहीं लोगों से कनेक्ट करते हुए मिलते हुए दिख रहे हैं। हमने आपके लिए थ्री ऑफ पेंटिकल्स में भी सिमिलर सी एनर्जीज देखी थी और आपके Partner की भी यही एनर्जीज हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि आप काम के लिए, वर्क के लिए लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, आप बहुत किसी you know concrete, realistic या फिर वाकई में कोई इशू है उसको डिस्कस करने के लिए लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, लेकिन आपके Partner कहीं फन, मज़ा, मस्ती के लिए लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग के लिए कनेक्ट कर रहे हैं। ये भी हो सकता है कि उनकी लाइफ में कोई सेलिब्रेशन है। व्हेन आई से लाइफ में सेलिब्रेशन है मतलब उनकी फैमिली में कोई सेलिब्रेशन है, उनके फ्रेंड सर्कल में कोई सेलिब्रेशन है, वो उसको अटेंड कर रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं है तो वो ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं, फ्रेंड्स के साथ फन, मज़ा, मस्ती ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं। और हो सकता है कि जो भी उनका सर्कल है जिसमें वो सोशलाइज कर रहे हैं, फ्रेंड्स के साथ अगर फन, मज़ा, मस्ती कर रहे हैं, वहाँ पर किसी के साथ वो अट्रैक्ट हो रहे हैं, किसी के लिए अट्रैक्शन महसूस कर रहे हैं, या फिर ये भी हो सकता है कि आपके साथ किसी सेलिब्रेशन में मिल रहे हैं और एक अट्रैक्शन महसूस कर रहे हैं।
और कहीं देखिए मिड September के लिए किंग ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है थोड़े से या फिर काफ़ी लॉजिकल हो रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग भी हो रहे हैं। एंड स्पाइस इट अप का कार्ड कहता है कुछ एक बोर्डम, कुछ एक मोनोटनस सी एनर्जीज वो महसूस कर रहे हैं और उनको लग रहा है कि भाई कुछ तो तीखापन आए, कुछ तो एक you know मज़ा हो, फन हो, तो इस तरीके की एनर्जीज पे वो ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए एंड September के लिए यहाँ पे पेज ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन रह सकती है। उनका कम्युनिकेशन काफ़ी ब्लंट, स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है, यानी कि बात करने का तरीका आपको हर्ट कर सकता है। और डीपर लेवल के लिए शुड I stay का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा मायूस भी हो रहे हैं, नाराज़ भी हो रहे हैं, हालांकि आपको सोशल मीडिया पे बहुत स्टॉक कर रहे हैं और उनके मन में ये थॉट आता हुआ दिख रहा है कि मुझे इस Relationship में रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। अब इस चीज़ को सुन के आप परेशान ना हो, क्योंकि मैं ऐसा नहीं कह रही कि वो ऐसा कर रहे हैं। थॉट सबको आ जाता है, आपको भी कभी ना कभी आ जाता है ना थॉट कि पता नहीं ये Relationship वर्थ इट है या नहीं है। तो इस तरीके से कहीं September एंड में या September मंथ में उनको भी थॉट आ सकता है और इक्का दुक्का के लिए लिटरली हो सकता है कि वो इस चीज़ के बारे में सीरियसली सोच रहे हैं। और कहीं देखिए फिर से कहूँगी पेज ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है काफ़ी उनकी इमेच्योर एनर्जीज हो रही हैं, मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं। उनका you know बात करने का तरीका बहुत टॉन्टिंग या थोड़ा सा सरकास्टिक रह सकता है और आप पे पूरी नज़र उन्होंने रखी हुई है, आप क्या कर रहे हैं, क्या हाँ जा रहे हैं। और अब देखते हैं कि September मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए September स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे ten of cups and close gate, gate का कार्ड कहता है कि सरफेस लेवल के लिए September स्टार्टिंग में सब कुछ ठीक है, आप लोग एक दूसरे से बात भी कर रहे हैं, मिल भी रहे हैं और अगर आपकी फैमिलीज़ एक दूसरे को जानती हैं तो वो भी कनेक्ट कर रही हैं, और अगर नहीं जानती हैं या नहीं फैमिलीज़ का कनेक्शन है, आप दोनों बहुत अच्छे से लविंगली एक दूसरे के साथ कनेक्ट करें। लेकिन डीपर लेवल के लिए क्लोज गेट का कार्ड कहता है कि कहीं you know डीपर लेवल के लिए या फिर अंदर ही अंदर एक दरवाज़ा या तो आप उनके लिए बंद कर रहे हैं या वो आपके लिए बंद करते हुए दिख रहे हैं। कहीं you know मन ही मन से एक कनेक्शन आप दोनों के बीच में नहीं रहता हुआ दिख रहा है। और मिड September के लिए compromise and seven of cups के कार्ड्स कहते हैं शायद आप दोनों को इस चीज़ का एहसास हो रहा है कि भाई इस Relationship में आगे बढ़ना है तो कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ेंगे और अपने अपने लेवल्स पे आप दोनों ही कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, लेकिन एक कन्फ्यूजन रहती हुई दिख रही है। हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है, नहीं ले पा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें माइंड में हैं, बहुत सारा कुछ लाइफ में हो रहा है, या फिर से मैं कहूँगी माइंड में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, एक थॉट पे नहीं टिक पा रहे हैं।
एंड एंड September के लिए यहाँ पे three of swords and short term के कार्ड्स कहते हैं कि हर्ट आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक होते हुए दिख रहे हैं, आपके Partner के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, आप भी हो रहे हैं लेकिन आप शायद you know इतना ज़्यादा उस चीज़ पे फोकस नहीं कर रहे हैं, आप फिर चीज़ों को बड़ा नहीं बनाना चाह रहे हैं, आपके Partner ज़्यादा छोटी छोटी चीज़ों को बड़ा बनाते हुए दिख रहे हैं और कुछ लियोस की भी एनर्जीज हो सकती हैं, भाई आप भी हर्ट हो रहे हैं, तो कहीं एक not very good energies end September में रहती हुई दिख रही हैं। ये कार्ड कहीं चीटिंग की भी बात करता है। अब देखिए फिर से मैं कहूँगी थर्ड पार्टी या फिर रोमांटिक ट्रायंगल ही एक चीटिंग नहीं होती है, बहुत सारी you know reasons होते हैं, जैसे ट्रांसपेरेंसी नहीं है या फिर झूठ बोला तो वो भी चीटिंग होती है, तो किसी भी लेवल पे हो सकती है। फिलहाल जो भी रीज़न रहे, आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक हर्ट होते हुए दिख रहे हैं और डीपर लेवल के लिए शॉर्ट टर्म का कार्ड कहता है शायद मन ही मन आप दोनों को ही लग रहा है पता नहीं इस Relationship का फ्यूचर है कि नहीं है, पता नहीं ये कितने टाइम तक निभेगा, पता नहीं लॉन्ग टर्म तक निभेगा नहीं निभेगा, तो क्या होगा, इस तरीके की एक थॉट्स रहती हुई दिख रही हैं। या फिर हो सकता है आपको ऐसा लगे कि भाई ये ना Relationship शॉर्ट टर्म तक ही रहेगा, बहुत लंबे तक नहीं जाएगा, या फिर एक फ्यूचर इस Relationship का शायद ना रहे, ऐसे थॉट्स आप लोगों को आ सकते हैं। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए September 2024 की love tarot reading. I know छोटे मोटे इश्यूज हैं, बट प्लीज़ इस रीडिंग को अगर आप ध्यान से सुनेंगे आपको बहुत सारी गाइडेंस मिलेगी और आप उसको अप्लाई करें और कैसे चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं उस पर ही फोकस करें। तो अगेन ये आप लोगों के लिए रीडिंग है और अगर ये रेजोनेट करी है तो ज़रूर इस चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट करें।